हलो इश्रेन, बहुत बहुत स्वागत है आपका कक्षा सात्वी गनित के इस वीडियो लेक्चर में इस वीडियो में हम प्रसनावाली 3.1 के प्रसन कमांग 5, 6 और 7 को सौल करने वाले हैं तो इस वीडियो को देखने से पहले आप कॉफी पेन लेकर बैठे ताकि जो भी चीजे इंपोर्टेंट हो लिखने लायक हो उसे आप मेरे सांसांत लिखते जाएं और चीजों को समझते जाएं दुसरी बात यह कि यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसमें लाइक का उप्सन रहता है उसे आप दबा सकते हैं और मेरे साथ और आगे पढ़ते रहना है तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि जो भी नया वीडियो आता है वो आपको जल्दी से ज बता चल जाए चलिए प्रस्नों को सौल करना सुरू करते हैं देखिए प्रस्न करमांग 5 को क्या बोलता है यदि त्रिभूज PQR में PQ और PR बराबर है और कोण R बराबर 28 अंस हो तो त्रिभूज के सेस कोणों को ग्यात किजिए अब यहाँ पर एक चीत्र भी दिया है ची करके देखते हैं क्या बोलता है PQ और PR बराबर है इसका मतलब यह जो आपका PQ है और यह जो PR है यह आपस में क्या हो जाएंगे बराबर हो जाएंगे आगे देखते हैं यहाँ पर हमें दो कोणों का मान को ग्यात करना है कोण कोण का मान को ग्यात करना है कोण B का मान को भी ग्यात करना है कोण Q का भी मान को ग्यात करना है लेकिन इसमें हम कोण से कोण को पहले ग्यात कर सकते हैं उसको आपको गौर करना पड़ेगा देखो य इनके सामने का जो कौन रहेगा वो भी बराबर होगा ठीक है यहाँ पर देखो PQ ये वाला जो भुजा है इसके सामने का कौन कौन सा है ये कौन R है कौन R का मान दिया है 28 ओके ठीक है P R P R के सामने का कौन है कौन Q अब नियम के हिसाब से कि क्या नियम है भई नियम बोलता है क कि जो भुजाएं बराबर होती है, उसके सामने का कौन भी बराबर होता है, उस नियम के साब से कौन Q और कौन R के होना चीए, बराबर होना चीए, ठीक है, इसका मतलब कौन Q कमान हमें कितना मिलेगा, 28 संस मिलेगा, तो उस नियम से हम कौन Q कमान को ग्याद कर पाएंगे, और उसके बाद कौण पी का मान भी ज्याद को पाएगी तो इसको हमें लिख के हल करना है, अब भी ना लिखे हल तो नहीं कर कर सकते ठीक है? तो यहाँ पर कैसे करना देखो सबसे पहले तो आप रस्नकत रमांग डालना फिर उसके बाद हल लिखना अब देखो यहाँ पर जो जानकारी दिया है उसका उपयोग अपन को जो ये बाकी कोण है उसके मान को ग्याद करने के लिए करना पड़ेगा इसलिए यहाँ पर जो जानकारी दिया है ना उसको हमको लिखना पड़ेगा ठीक है दिया है ऐसा लिखना ठीक है फिर उसके बाद यहाँ पर त्रिभूच PQR भी लिख देना ठीक है PQR में ऐसा फिर उसके बाद PQ बराबर PR तथा कोण R बराबर 28 तो यह दो जानकारी हमको दिया है ठीक है अब आगे का काम आपको करना है जो भी जानकारी कोण कमान को ग्याद करने के लिए आप बताने वाले हो उसको यहाँ पर लिखना पड़ेगा ठीक है तो PQ की सम्मुख कोण देखो P और Q जो सिर्स है वो तो यहाँ पर आ गया अब कौन सा सिर्स बज़ गया सिर्स R बज़ गया है तो वही पर इसका सम्मुख कोण बनेगा ठीक है देखो चीतर को भी देखने की जवरत नहीं होती है हम यहाँ पर नाम के अधार पर सम्मुख कोण को पता कर सकते हैं कि यहाँ पर P और Q सिर्स आ चुका है तो कौन सा सिर्स बज़ गया है R वाला तो P Q का सम्मुख कोण कहां पर बनेगा ठीक है इसी तरह से तथा P R की सम्मुख कोण अब यहाँ पर देखो P और R आ चुका है तो कहाँ पर बनेगा Q पर बनेगा तो यह तो आपने यह बता दिया कि सम्मुख कोण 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 से है ठीक है यहाँ पर हमको बराबर भुजाओं की नाम भी दे दिया है ठीक, अब हमको नियम को लिखना है, क्या नियम है भई, चूंकि किसी त्रिभूज में बराबर भुजाओं के, देखो फिल हाल यह जो नियम हम पढ़ रहे हैं, त्रिभूज के लिए पढ़ रहे हैं, ठीक है, किसी और जो आकरिती है, उसके बारे में तो अपन को क्लियर कट इसलिए जब नियम लिख रहे हो, तो त्रिभूज सब्द का इस्तेमाल करो, चूंकि किसी त्रिभूज में बराबर भुजाओं के, सम्मूख कोण, बराबर होते हैं, तथा चूंकि पी क्यू बराबर पी आर, अब देखो, सम्मूख कोण बराबर होते हैं, यह तो नियम लिख दियें, अब कोण-कोण से भूजा बराबर है, उसको भी तो आपको बताना पड़ेगा, है कि ने, इसलिए उसको यहाँ पर लिखेंगे, इसके बाद हम इसलिए पी क्यू के सामने का कोण कौन सा है, कोण आर है, तो उसको उसके नीचे लिखो, ठीक है, बराबर और पी आर के सामने का कोण कौन सा है, कोण क्यू है, तो इसको भी हम लिख लेते हैं, अब देखो, यहाँ पर कोण आर कमान कितना दिया, 28 अंस, तो यहां पर हम लिख देंगे 28 अंस ठीक है तो इस तरीके से हमको कौन Q कमान पता चल गया है अब कौन सा कौन बज गया है देखो कौन Q हो गया है कौन R हो गया है कौन सा बज गया भई कौन P बज गया है यहां पर चित्रा में भी हम देख सकते हैं देखो कौन R का मान मिल गया है, कौन Q का मान अभी हमने 28 अंस पता किया है, अब कौन सा कोन बज गया है P, अब देखो एक दूसरा नियम याद करो, त्रिभूज के 3 अंतह कोनों का योग 180 अंस होता है, ठीक है, त्रिभूज के 3 अंतह कोनों का योग कितना होता है, 180 अंस होता ह तो हम उस नियम को यहाँ पर उप्योग करेंगे अब चूंकि त्रिभूज की तीनों अंतह कोणों का योग अंतह कोणों का योग एक सव असियंस होता है इसलिए कोण पी धन कोण आर धन कोण क्यूग बराबर कितना हो जाएगा एक सव असियंस अब देखो आपको कोण पी कमान तो ग्यार करना है इसका वेल्यू तो रख नहीं पाओगे ठीक है कोण आर कमान 28 दिया है कोण क्यू कमान भी 28 अंस हमको प्राप्ठ हुआ और यह हो गया आपका एक सव असियंस अब यहाँ पर क्या करना है इन दोनों को जोड़ना है और दूसरे साइड में ले जाना है ठीक है तो यहाँ पर कोण पी हो गया 28 और 28 कितना होता है 56 होता है ठीक है यहाँ पर बराबर के बाद एक सव अस्यांस है देखो अपन को कोण पी का मान तभी मिलेगा ना जब यह 56 वाला कायब हो जाएगा ठीक ह हम इसको दूसरे साइड में ले जाएंगे तो इसके आगे में कौन सा चीन है धन का चीन है यह धन का चीन क्या हो जाता है रिन का चीन बन जाता है इसको हम क्या करना बोलते हैं पक्छांतर करना बोलते हैं क्या करना बोलते हैं पक्छांतर करना तो अभी हमने क्या किया पक् कुक paganis औरहेगा अच्छानतर करने परल ऌई-च्छा करने पर इस तरीक से फिर उसके बाद यहां पर बराबर का चीन लगाई यह तो Quund P कमान मिलने वाला है ठीक है दो दियान तो यहां पर Dces odd करता का चीन भी आपको लगाते जाना है क्यों क्यों क्योंकि यहां पर Samuelic दोनों साइड में क्या हो रहा है प्रोसेस हो रहा है इसलिए ऐसा करना पड़ता है एक सवस्ती में है जब हम लोग 56 को घटाएंगे तो क्या मिलगा देखो यह 0 है 0 में से 6 तो घट नहीं सकता तो इससे हासिल लेगा तो यह 10 हो गया 10 में से 6 गया कितना हो जाएगा चार अब यह एक दे चुका है तो यह खुद कितना हो गया साथ हो गया है साथ में से 5 गये तो लिक अपैस कितना ज़ाएगा दो और यहांपर एक सब्करण नहींमिदता है 124 है अब देख़ यहां पर दीखने रहा है तुम इस से थोड़़से नीच़ गा रहından, ठीक है कोन पी कितन और ₌ का मान दिया है यार्ण पर प्रसुन का ट यहाँ kız कॊंद से थे नहीं लिखना है क्यों उसी है क्यों से प्रसुन को को इस तरीका से वाला प्रसुन को आपको कमप्प्लीट करना है चलिए देखिए छटवा नंबर का प्रस्न, छटवा नंबर का प्रस्न क्या बोलता है किसी त्रिभूज की दो भुजाएं बराबर माप की है दो भुजाएं बराबर है मतलब की त्रिभूज क्या है? समदी बाहु त्रिभूज है यदि उनका एक सम्मुख कोण 30 अंसका हो तो सेस अन्य कोणों की माब क्याती देखो जब हम लोग सम्मुख कोण की बात करते हैं तो हम किन के लिए बात करते हैं बराबर भुजाओं के सामने का कोण की बात करते हैं यदि मैं एक simple चित्र बनाओं इसको समझने के लिए ठीक है देखो यहाँ पर यह मेरे पास एक त्रिभूज है यहाँ पर तो चित्र दिया नहीं है इस प्रस्न में और यहाँ पर दो भूजाएं बराबर है तो कोई सभी दो भूजा को मैं बराबर मालेता हूँ यह दोनों भ और और कोण एको हमको क्या करना है यहाँ अब देखो यह वाला भूजा आपका एक और वह ये दोनों बराबर हैं, तो इनके सामने का कोण, मतलब ये वाला जो कोण है और ये वाला जो कोण है वो परस पर बराबर होते हैं, ये वाला कोण का मान तीस अंस है, तो ये वाला कोण का मान भी तीस अंस होगा, ठीक है, और फिर त्रिभूज की परिभासा का यूज करके, त इसी त्रिभूज में तीनों अंतह कोणों का योग एक साव अस्यांसवता उस नियम को यूज करके हम जो ये तीसरा कोण बज गया है उसका मान भी ज्याद कर सकते हैं तो कैसे इसको हल करना है उसको देखो सबसे पहले तो आप प्रस्णक करमांग डालना फिर उसके बाद हल ठीक है अब यहां पर जो जानकारी दिया है ठीक है उसको आप बाद में भी लिख सकते हो यदि आप नियम पहले लिखना चाहते हो तो नियम को पहले भी लिख सकते हो कोई अद्दम फिक्स रूल नहीं है ठीक है आगे पीछे लिख सकते है तो मैं क्या लिखता हूं देखो चुकि किसी त्रिभूज में बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण परस पर बराबर होते हैं बराबर होते हैं ठीक हैं तथा यहाँ दिया है अब देखो क्या चित दिया है देखो यदि उनका एक सम्मुख कोण तीस अंस का हो तो उसी को मैं लिखने वाला हूँ ठीक है तथा यहाँ दिया है एक सम्मुख कोण बराबर तीस अंस एक सम्मुख कोण का मान कितना दिया है तीस अंस दिया है ठीक है यहाँ पर दो चीजे लिखे हो देखो चूकी किसी त्रिभूज में बराबर भोजाओं के सम्मू कोण परस पर बराबर होते हैं ये नियाम हो गया दूसरा चीत यहाँ दिया है एक सम्मू कोण का मान तीसान ठीक है ये आपको प्रस्ण में दिया था इसको आपने लिखा है नियाम को ठीक है इसलिए दूसरे सम्मुकोन, अब एक सब्दका प्रयोग कर दिया है, इसलिए यहाँ पर हम दूसरे सब्दका प्रयोग करेंगे, दूसरे सम्मुकोन, कोन बराबर तीसर, यह हो गया, आपको दूसरे कोन का मान मिल गया, देखो, दो कोन को तो सम्मुकोन बोल दिए, तीसरे कोन को क्या बोलते हैं सेर्स कोण ठीक है तो उसको कैसे ग्यात करेंगे उसको देखना ठीक है अब चूकी तरिभूज के तीनों अन्तह कोणों का योग तरिभूज के 180 होता है ठीक है अब यहां पर आपको दो कोणों के मान देती है तीसरे कोण को क्या बोलोगे सीर्स कोण बोलते हैं या फिर हम परसा तीसरा कोण भी बोच सकते ठीक है इसलिए कि तीसरा कोण बराबर 180 अंस रिन पहला कोण देखो 180 में पहले कोण को और दूसरे कोण को दोनों को घटाना है ठीक है तो दोनों को घटाना है तो दोनों को रिन के साथ आपको लिखना पड़ेगा इस तरीके देखो क्या है ना नियम को लिखने के कई तरीके होते है आपका कोई एक fix pattern नहीं होता है कि आप ऐसा ही लिखो बस गणित में चीजे सही होनी चीए ठीक है यदि हम यहाँ पर कोश्टक लगा देंगे ऐसा करके तो यहाँ पर बीचे प्लस आ जाएगा तो वो दूसरा तरीका हो जाएगा लिखने का तो ऐसा confuse नहीं होना है ठीक है सिंपल सा चीज है तीनो कोणों के योग में पहला कोण और दूसरा कोण को घटा आना है दोनों को घटा आ रहे हो सिंपल सा नजर आ रहे है ठीक है तो आपको तीसरे कोण का मान मिल जाएगा तो यहाँ पर एक सब असी है इसमें मैं पहला कोण का मान ती cents खीक है अब यहां पर देखो 101it ॷी तो ठीक है यह तो प्लस है यह तो कुछ नहीं होगा यहां पर देखो यह रीह यह रीन है यह भी रीन है दोनों रीन है तो क्या हो जाएंगे जुडएंगे 106 और 30 कितना हो जाता है 60, अब 180 में जब आप 60 घटा अगे, तितना मिलेगा 120, तो देखो, आपको तीसरे कोण का मान मिल रहा है 120, तो यहाँ पर आप इस तरीके से लिख सकते हो, आंसर को यहाँ पर डबल लाइन खीचे नहीं, यहाँ पर भी आंनसर को ऐसलिख सकते हो, या फिर लाष्ट में आपको ऐसलिखना पड़ेगा अतह सेस कोण बेराबर 30 और 120 इस तरीके से आपको मिलेगा, ठीक है, उत्तर आपला में 120 को आगे भी लिख सकते हैं, पीछे भी लिख सकते हैं तो इस तरीके से आपको चट्वा नंबर का प्रस्ण को solve करना है यहाँ पर एक चीज है यहाँ पर जो मैंने यह चीत्र बनाया है यह आपका उत्तर का भाग नहीं यह जो चीत्र है यह उत्तर का भाग नहीं है इसको आपको समझने के लिए बनाना है ठीक है यह आपको उत्तर का भाग नहीं आप चाह प्रस्ण कमंग साथ क्या बोलता है किसी सम्दि बाहुत रिभूज का सिर्ष कोण सत्तर अंसका है समान भुजाओं के सम्मु कोण ग्याद कीजिए तो इसको अपन चितर रूप में समझते हैं फिर उसके बार इसको सॉल करते हैं तो सिंपल सही इसमें क्या बोलता है एक सम्द बाहुतर भुज में क्या होता है दो भुजाएं बराबर लंबाई की होती है जैसे कि मालो ये दो भुजाएं क्या है बराबर है और तीसरी भुजा क्या होती है उसकी लंबाई अलग होती है ठीक है अब यहाँ पर चीजों को समझो कि जो भुजाएं बराबर लंबाई की ह होती है ना उनके सामने का जो कोण होते हैं वो बराबर होते हैं और जो भुजा अलग लंबाई की होती है उसके सामने का कोण अलग लंबाई का होता है तो जो अलग लंबाई का है उसी को हम क्या बोलते हैं सिर्ष कोण बोलते हैं सिर्ष कोण बोलते हैं और उसी सिर्ष कोण का मान कितना दिया है यहाँ पर सत्तर अंस दिया है कितना दिया है सत्तर अंस दिया है हमें यह जो बराबर कोण है ना उनके मान को ग्याद करना है ठीक है अब प्रसमत तो समझ आ गया ओके अब इसको लिखना कैसे सबसे पहले तो आप ऐसे हल लिख लेना फिक हैं फिर उसके बाद यहाँ पर जो जानकारी दिया है उसको आपको लाइन से लिखना है क्या लिखना है सम्दि बाहु त्रिभूज का सिर्सकोण बराबर सत्तर अंस यह आपको दिया है देखो यह जो चीत्र है न यह आपके उत्तर का हिस्सा नहीं है ठीक है इस चीत्र को आपको हल के अंदर लिखने की जवरत नहीं है इसको आपको समझाने के लिए मैंने लिखा है तो सबसे पहले आप ये चीत्रों को बनाना, चीजों को समझना की क्या चीज़े हैं, उसके बाद आप हल करना सुरू करोगे, जो जानकारी यहाँ पर दिया है, उसको आपको लिखना है, क्या दिया था, समझिवावत्रिभूज का सेर्श कोन सत्तरंस का है, अब यहाँ पर हम को पूछ क्या रहा है, उसको देखो, समान भुजाओं के सम्मुख कोन ग्याद कीजिए, चुकि समान भुजाओं के सम्मुख कोन बराबर होते हैं, अब देखो यहाँ पर ये चीज़ को बताया तो नहीं था, कि समान भुजाओं के सम्मुख कोन बराबर होंगे, बताया थ क्या नहीं बताया था इसलिए आपको इसको लिखना पड़ेगा कि समान भुजाओं के सम्मो कौन बराबर होते हैं उसके बार लिखना माना प्रत्यक कौन का मान एकस अंस है अब ये प्रत्यक कौन किसको बोर रहे हो जो कौन बराबर है उनकी बात करे हो ठीक है कहने को बताब ये वाला जो कौन मन है बराबर है इसको आप प्रत्यक को एकस अंस मार रहे हो ठीक है तो इस तरीके से इसको लिखना है उसके बाद हमको क्या करना है त्रिभूज का जो गुण होता है, क्या गुण होता है, त्रिभूज के तीनो अन्था कोणों का योग 180 अन्स होता है, उस गुण को यहाँ पर इस्तिमाल करना है, ठीक है, तो उसको हम कैसे लिखेंगे, अब त्रिभूज की परिभासा से, त्रिभूज की परिभासा से, त्र अब देखो यार हमें यहाँ पर X का मान तो क्या आद करना है तो यहाँ पर क्या करेंगे देखो X X को जोड़ देंगे यह हो जाएगा 2X और यह जो 70 है इसके आगे कोई सा चीन है कोई चीन नहीं कोई चीन नहीं मतलब क्या है धन का चीन है और यह 70 इन बाकी लोग के साथ कैसा संबन में है जोड़ने के संबन में है तो इसको हम क्या करेंगे पक्षांतर करेंगे दूसरे साइड में जाएगा 180 के साथ यह क्या करेगा 180 के साथ यह घटाना करेगा क्या करेगा घटाना मतलब की माइनस करेगा ठीक है रिन हो जाएगा यहाँ पर धन है वो धन यहाँ पर जाके क्या हो जाता है रिन हो जाता है इस तरीके से जब हम ले जाते हैं तो इसको क्या करना बोलते हैं इसको बोलते हैं पक्छांतर करना तो यहाँ पर हमने क्या किया प 110 अंस कितना हो जाएगा 110 हो जाएगा ठीक है एक को अच्छे से लिख देता हूं यार ने तो फिर आप लोग बोलो कि कैसे कैसे लिखते हैं सरको है ना तो 110 हो गया अब देखो यहां पर यह जो दो है ना एकस के साथ कैसा संबंद में है गुना वाला संबंद में जब हम इस दो को दूसरे साइड में ले जाएंगे तो उसको बोलते हैं तिरिया गुना देखो यदि यह अंस में गुना हो रहा है तो दूसरे साइड में जाके क्या होता है हर में गुना होता है ठीक है 110 के हर में तो उसको अपन को थोड़ा से अच्छे से लिखना पड़ेगा ठीक है यही पर आप ऐसा करके यह से आंसर लिख सकते हो आपका काम कंप्लीट हो गया है फिर भी यहाँ पर एक लिखना है अतहर कि बराबर कि भुजाओं के सामने का कोन या फिर आप वह सकते हैं सम्मुक कोन प्रतेक यहाँ पर प्रतेक का मतलब दो यहाँ पर कोन बनेंगे उनके प्रतेक ठीक हैं प्रतेक बराबर 55 अंस तो इस तरीके से इसको आपको लिखना है ठीक है 55 अंस लिख लोगे फिर यहाँ पर ऐसे डबल लाइन करना और यहाँ पर आप आंसर लिख सकते हो यदि यहाँ पर नहीं लिखना है यदि यहाँ पर लिख दिये हो और यह दो लाइन को आपने नहीं लिखा है तो भी चलता है लेकिन आपको ये line को लिखना चाहिए यदि आपके copy में जगा है तो और answer को एक ही बारी यहाँ पर लिखना है यहाँ पर नहीं लिखना आप लिखते हो तो भी चलता है ठीक है चलो इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेश्ट वीडियो में बागी को क्वेस्टन को तो Equity कि अरी तोदो है परक्वेस्टन को भी आरंख